हेलो, असलाम लेकुम आरोबन, I hope आप सब लोग ठीक होंगे समेस्टर सिस्टम में और एन्वल सिस्टम में क्या डिफरेंस होता है मेरी वीडियो बनाने का आज का परपस यही है कि मैं आप लोगों को इन दोनों में डिफरेंस बताऊं क्योंकि हम लोग इन्वल सिस्टम फॉलो कर रहे होते हैं, year के बाद exams देते हैं, board के exams देते हैं, yearly system को फॉलो कर रहे होते हैं तो जब हम suddenly university में एंटर करते हैं, तो वहाँ पर semester system स्टार्ट हो जाता है और हम लोग confused हो जाते हैं कि इसका क्या routine है, इसकी क्या duration है क्योंकि हम लोग एक already metric से भी intermediate में भी एन्वल सिस्टम को follow करते हैं, तो हम लोग बहुत confused हो जाते हैं, जब हम university के अंदर enter करते हैं suddenly वो कहते हैं, आपका semester system है, आपका semester 4.5 months का है, आपका semester 6 months का है तो हम लोग इस चीज़ में बहुत confused हो जाते हैं, क्योंकि हम लोग आदी होते हैं, एन्वल सिस्टम के और जब suddenly शुरू-शुर में 6 महीने के बाद exam आते हैं, तो हम लोगों को लगते हैं, यह तो इतनी छूटी से duration थी हम लोगों ने तो अभी सही से पढ़ा भी नहीं, सही से तयारी भी नहीं की, exams आ गए, तो यह difference जो भी है, इन दोनों में मैं आप लोगों के साथ share करूगी सबसे पहले हम बात करते हैं, annual system की, annual system obviously one year का system होता है, जिसमें एक साल की duration होती है और हम लोग जिस तरह हम लोग intermediate में पूरा साल पढ़ाई करते हैं, साल के end में final exams देते हैं और उसमें pass या fail consider होते हैं, तो वो system होता है जो के हम already follow करते आ रहोते हैं, अब हम बात करते हैं semester system की, जो के basically bachelor's की degrees के लिए design किया जाता है अगर आप लोग simple BA करते हैं, के BA भी obviously graduation की एक degree होती है, हम लोग graduate consider होते हैं, तो उसमें हम लोग semester system को follow नहीं करते हैं, उसमें हम yearly system follow करते हैं, annual system follow करते हैं जब हम bachelor's करते हैं, four year degree program करते हैं, तो उसके अंदर हम semester system को follow करते हैं, पाकिस्तान में जितनी भी universities हैं, बाचलर की degree में semester system को follow करते हैं, each semester जो होता है, वो six months का होता है और उसकी जो total degree की duration होती है, वो four years की होती है, जो कि आपकी 16 साला तालीम को मकमल करती है, 16 years of education जो है, आप लोग bachelor's करने के बाद जो हो हासल करते हैं, और अगर आप लोग simple BA करते हैं, उसमें आप लोगों को annual system ही adopt करना होता है, बाचलर's की बागे degrees में आप लोगों को, जो की duration four years होती है, उसमें आप लोगोंने semester system को फॉलो करना होता है, मगर जब आप लोग बात करें तो उसमें आप लोगोंने annual system को फॉलो करना होता है, जैसे हम लोग intermediate में करते हैं, FA, FSC में, एक साल बाद, first year, second year करके exams देते हैं, उसमें होता है, अच्छा, यह तो difference हो गया है, जो कि मैंने आप लोगों के साथ share किया, कि semester system six months का होता है, एक साल में आप लोगोंने दो papers देने होता है, final exams की, हर six months के बाद आपके annual exam होते हैं, और इसमें CGPA और GPA count होता है, one year का CGPA बनता है, और एक semester का GPA होता है, तो इसमें GPA matter करता है, जिसमें total GPA जो हता है, probably heart university का four होता है, four में से आप लोगों ने लेने होते हैं, three GPA, three point five, four out of four, इस तरह भी आते हैं students के, तो जो GPA system होता है, उसमें बहुत students के four out of four भी आते हैं, और बहुत students के ratio कम होती है, जो fail होते हैं, उसकी में reasons में आप लोगों को फर्दर बताती हूँ क्या है, तो ये आप लोगों के साथ मैं ये शेयर किया semester system और annual system का पूरा format, अब मैं आपको बताती हूँ के इसके pros और cons क्या है, फाइदे और नुकसान, advantage और disadvantage क्यों आखिर बाचलर्स में semester system को follow किया जाता है, सबसे बड़े reason ये होती है, कि obviously semester system अगर आप लोग follow करते हैं, तो आपकी attention रहे, studies में focused रहती है, सबसे major point यही होता है, कि आपको एक साल बात जब papers होते हैं तो आप लोग easy हो जाते है, extra curricular activities में जादा लग जाते है, one year के बाद एक जादा gap भी आ जाता है, और syllabus भी बहुत जादा हो जाता है, semester system का फाइदा यह होता है, कि उसमें divisions होती है, आपके subjects divide हो जाते हैं, आपको पता हो साद annual exams है, मैंने पढ़ना है, extra curricular और co-calcular activities कम होती है, education पे और papers पे थोड़ा जादा focus होता है, मगर कुछ students बहुत शार्प होते हैं, जो के मैं देखती हूँ, university life गुजार के हैं हूँ, तो मेरे साथ भी पढ़ाई के लाबा और activities हम लोग सब करते हैं, extra curricular activities करते हैं, internships करते societies join करते हैं, बहुत सारी चीज़े भी करते हैं semester system के दौरान ही, तो यह एक ease होता है हर student के लिए कि आप लोग समेस्टर सिस्टम को follow करें, ताके आप लोगों का syllabus इतना जादा over haptic ना हो, आप लोगों पे जादा burden ना हो, और आप लोग जो है वो one year gap के बाद exam ना देने पड जाता है, metric inter की बात और होती है, university में बहुत धीला हो जाता है, तो वो उसमें fail होने की chances जादा होते हैं, यकीन वाने semester system में fail होने की chances बहुत कम होते हैं, वो इसलिहाज से syllabus की division हो जाती है, आप लोगों पे जादा pressure नहीं रहता है, एक 6 महीने के बाद annual exam देके आप लोगों क annual system के क्या pros है, फाइदे क्या है, वो यह है, कि obviously इसका divert कर लें के एक साल का आपको time मिल जाता है, और extra calicular or co-calicular activity करने का आप लोगों जादा chance मिल जाता है, which is also a good thing, मगर university life में na semester system के हम लोगों कितने आदी हो जाते हैं, कि हमें annual system भूल ही जाता है, हमें यही होता कि 6 months के बा आप लोग extra calicular activity जादा कर लेते हैं अपनी और पढ़ाई पे भी focus होता है, मगर नुकसान भी यही है, कि जादा extra calicular or co-calicular activities जो है, आप लोगों की life में आ जाती है, और फिर आप exams के लिए easy हो जाते हैं, आप कहते हैं, एक साल है, बहुत time है, आखरी महीने में पढ़ लेंग तो यह है इसके pros, फाइदे, आप इसके cons में आप लोगों को उताती हूँ, कि semester system का नुकसान कम होता है, हलाके और फाइदा जादा होता है, नुकसान यही होता है, कि duration का मसला यह होता है, कि आप लोगों को mid-term exams देने पढ़ते हैं, 3 months के बाद, और 6 months के बाद annual exams जो है, फोड़ा से hectic होता है, मगर आप यकिन कर आपको मज़ा आएगा, आपका syllabus division देखके, आपके veteran देखके, आप लोगों को मज़ा आएगा semester system में, मगर थोड़ा से hectic जरूर हो जाता है, और annual system के में यह नही होती चीज़, वो थोड़ा ease आपको मिल जाता है, और मैं आप आप कौन्स है, annual system के नुकसानात क्या है, annual system के नुकसानात record किये गए है, कि अगर bachelor's में आपका annual system होगो तो यकीन बच्चे जो है वो जादा फेल होते है, students जादा तादाद में फेल होते है, as compared to semester system, वो ही बात कि subjects का ease नहीं होता, burden जादा हो जाता है, वो easy हो जाते है, वो इसलिए देखें, आप note करिए, बीए के students जो करते है, कुछ लाइक भी होते है, मगर comparatively उनका merit जो है, उनका नंबर जो है, बैचलर's के students से कम होते है, बैचलर's के students 4 out of 4 भी लेते हैं, और बीए के students जो है, वो highest marks कभी भी complete और पूरे नहीं ले सकते, बिशेक उनके subjects का difference होता मगर उनके फिर भी बहुत जादा gap होता है, वो ही बात कि आपको ease नहीं होती, आपको ease के लिए semester system को ही follow करने चाहिए, और पाकिस्तान में, तमाम तर यूनिवर्सिटीज में semester system को ही follow किया जाता है, और semester system को ही अच्छा माना जाता है, क्योंकि वो एक particular way है, आपकी university life को clear कर अच्छा, बाज डिग्रीज में, 4.5 months का total semester होता है, 6 months का complete नहीं होता है, कुछ university 6 months का complete भी करवाती है, मगर कुछ university 4.5 कर आती है, उसमें होता है कि विकेशन आड कर लें, चुटियां आड कर लें, semester break आड कर लें, तो आप लोगों को उसमें ease मिलता है, मतलब यहां से अंद करने का time भी मिलता है, subjects में division मिलती है, subjects में ease मिलता है, time basically short होता है, मगर एक फाइदा होता है, marks जादा आने के chances जादा होते है, annual system में यह सब नहीं होता, annual system में लगातार आप चलते आ रहे हैं, और अगर आपको break भी मिलती है, तो exams नहीं होते है, exam से पहले जो break होती है, यह क जो break मिलती है, वो सबसे easy होती है, हमें बता होता है, हमारे exams होगे, अब हमारी छोटियां है, और हम लोग फुल tension free होके ease में है, annual system में आपको break मिल जाती है, और break की वज़े से आप लोगों को और प्रशानी होती है, आपको छोटियों में भी पढ़ना पढ़ता है, मेरा सिस्टम होता है, मगर university life में semester system is easy और अच्छा भी होता है, तो I hope difference आप लोगों को clear हो गया हो, ये वीडियो आप लोगों के लिए useful और informative साबित होई हो, वीडियो पसंद आए, तो like, share को वें जुरू कीचे का मत दिबारा होंगी, मुझे ते इचाज़त, Allah Hafiz